Hello friends, welcome to Jani talks. तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस करने वाले हैं बीएड एंट्रेंस से संबंधित बहुत ही शानदार प्रश्न। आज की इस वीडियो में हम 100 प्लस बहुत ही इंपॉर्टेंट जो टीचिंग Commission होते हैं, टीचिंग Commission कमेटी और teaching aptitude से संबंधित प्रश्न डिस्कस करने वाले हैं। तो ये जो वीडियो है ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। तो दोस्तों कुछ दिनों से वीडियोस नहीं आ रही थी क्योंकि मेरी जो थी वो हेल्थ थोड़ी ख़राब चल रही थी, तो आज थोड़ा सा हेल्थ में सुधार हुआ है, इसलिए आपके लिए वीडियो बना रहे हैं। आज भी तबीयत उतनी ठीक नहीं है पर पहले से सुधार है। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें आपको ऐसी अन्य वीडियो चाहिए या फिर नहीं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की इस वीडियो पहले प्रश्न के साथ। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी अवश्य सब्सक्राइब कर दें। और अगर आप इस वीडियो की दोस्तों पीडीएफ चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, वहां से आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना और वहां पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। फर्स्ट क्वेश्चन इज, भारत में अंग्रेजी शिक्षा का सूत्रपात किसने किया था? ऑप्शन है Lord Macaulay, Lord Dalhousie, Lord Canning या फिर विलियम बेंटिंक। तो दोस्तों भारत में अंग्रेजी शिक्षा का जो सूत्रपात किया था वो किया था लॉर्ड मैकॉले ने। तो ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट हो जाएगा, लॉर्ड मैकॉले। नेक्स्ट है दोस्तों, मैकॉले विवरण पत्र 1835 संबंधित है। तो दोस्तों जो मैकॉले का विवरण पत्र है 1835 ये संबंधित है। ऑप्शन है समाज सुधार से, सामुदायिक शिक्षा से, व्यक्तिगत शिक्षा या फिर शिक्षा सुधार से। ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा, शिक्षा सुधार से ये संबंधित है। आज की इस वीडियो में मैंने बताया 100 प्लस क्वेश्चन है, तो जल्दी जल्दी हम वीडियो को डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन है दोस्तों नेक्स्ट, भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा माना जाता है। तो दोस्तों जो भारतीय शिक्षा है उसका जो मैग्ना कार्टा माना जाता है वो माना जाता है चार्ल्स वुड डिस्पैच 1854 को, तो आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है अठारह सौ सत्तावन में सबसे पहले कॉलेज कहाँ पर खुले? तो दोस्तों अठारह सौ सत्तावन में जो सबसे पहले तीन कॉलेज प्रमुखता खुले थे वो खुले थे कलकत्ता, बम्बई एवं मद्रास। और उस समय जो भारत के वायसराय थे दोस्तों, या फिर बात करें गवर्नर जनरल की, तो वो थे दोस्तों लॉर्ड कैनिंग। और इसी समय डलहौजी जो थे दोस्तों, डलहौजी के बाद जो लॉर्ड कैनिंग वायसराय बने थे। नेक्स्ट है वुड डिस्पैच अठारह सौ चौवन के कार्यों की समीक्षा किस आयोग ने की थी? तो दोस्तों जो वुड डिस्पैच अठारह सौ चौवन है। मैंने आपको बताया इसको भारतीय शिक्षा का, अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। और दोस्तों जो ये जो आयोग था इसकी जो समीक्षा करी थी वो करी थी हंटर आयोग ने। कब आया था हंटर आयोग? तो अठारह सौ बासी में, आपने याद रखना है। हंटर आयोग वैसे दो आए थे, ये पहला था, एक आया था 1919 के अराउंड जो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था उस समय। नेक्स्ट है बनारस हिंदू विश्वविद्यालय बी एच यू उन्नीस सौ सोलह में किसके द्वारा बनवाया गया? तो जो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय है दोस्तों ये बनवाया गया था पंडित मदन मोहन मालवीय के द्वारा। आपने याद रखना है 1916 में बनाया गया पंडित मदन मोहन मालवीय के द्वारा। तो दोस्तों ये जो पंडित मदन मोहन मालवीय थे इन्होंने जो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय बनाया था, पहले इसका नाम था सेंट्रल हिंदू कॉलेज, जिसकी स्थापना जो थी वो एनी बेसेंट के द्वारा करी गई थी। नेक्स्ट है नालंदा विश्वविद्यालय किसने बनवाया? तो जो नालंदा विश्वविद्यालय था, नालंदा कहाँ है? ये पड़ता है बिहार में, और ये बनाया था कुमारगुप्त प्रथम ने, यानी कि जो गुप्त शासक थे कुमारगुप्त, उनके द्वारा ये बनाया गया था। और एक है तक्षशिला विश्वविद्यालय। तो दोस्तों ये तो काफ़ी पुराना है, इसके बारे में जो स्थापना है इससे संबंधित रिलेटेड, लेकिन अभी जो ये वर्तमान में है ये पाकिस्तान में पड़ता है, और जो विक्रमशिला है वो धर्मपाल के द्वारा बनाया गया था। नेक्स्ट है दोस्तों मौलिक शिक्षा की वर्धा योजना किसकी अध्यक्षता में उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में तैयार हुई? तो जो हो वर्धा योजना थी, मौलिक शिक्षा की वर्धा योजना, यह उन्नीस सौ सैंतीस में तैयार हुई और उसकी जो अध्यक्षता थी दोस्तों वो करी थी डॉक्टर जाकिर हुसैन ने। तो ऑप्शन सॉरी जो डॉक्टर जाकिर हुसैन है इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है वर्धा योजना को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है? तो जो ये वर्धा योजना है नाइनटीन थर्टी सेवन की, इसको अन्य गांधी जी की बुनियादी शिक्षा योजना के नाम से भी जाना जाता है, आपने याद रखना है। नेक्स्ट है सार्जेंट प्लान 1944 में कौन सा नया व्यवसाय शुरू करने की सिफारिश की? तो दोस्तों जो सार्जेंट प्लान था ये कब आया? तो ये आया नाइनटीन नाइनटीन फोर्टी फोर में, और इसने कौन सा नया व्यवसाय शुरू करने की सिफारिश करी? तो गृह विज्ञान इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है स्वतंत्रता के बाद पहला गठित शिक्षा सुधार आयोग कौन सा था? तो स्वतंत्रता के बाद पहला जो शिक्षा सुधार आयोग था दोस्तों वो था राधा कृष्णन आयोग। इसका सही आंसर हो जाएगा 1948 में। आप कमेंट करके बताएं दोस्तों सभी, जो यूजीसी है यूनिवर्सिटी ग्रांट Commission, इसकी स्थापना कब हुई थी? नेक्स्ट क्वेश्चन है राधा कृष्णन आयोग कहलाता है। तो दोस्तों जो राधा कृष्णन आयोग है ये कहलाता है विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग। तो आपने याद रखना है विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग राधा कृष्णन आयोग को कहा जाता है। नेक्स्ट है मुदलियर आयोग 1952-53 ने अपनी सिफारिश दी। तो दोस्तों किसके लिए सिफारिश दी थी? ये दी थी माध्यम माध्यमिक शिक्षा हेतु। तो इसका सही आंसर हो जाएगा माध्यमिक शिक्षा हेतु। नेक्स्ट है, पर्यावरण के प्रति जागरूकता एवं कंप्यूटर शिक्षा किस शिक्षा नीति के महत्वपूर्ण घटक थे? तो ये जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति थी 1986, इसके महत्वपूर्ण घटक थे पर्यावरण के प्रति जागरूकता एवं कंप्यूटर शिक्षा। नेक्स्ट है, त्रिभाषा सूत्र लागू करने की बात कही थी। तो त्रिभाषा सूत्र लागू करने की बात कही थी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1968 माध्यमिक स्तर, तो इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड कब शुरू हुआ? तो दोस्तों जो ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड था ये शुरू हुआ था 1987 में। नेक्स्ट है, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड किन कक्षाओं के लिए उपयोगी है? तो ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड जो है ये उपयोगी है प्राथमिक कक्षा के बच्चों के लिए, यानी कि वन से फिफ्थ तक, तो इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय साक्षरता मिशन किस वर्ष शुरू हुआ? तो राष्ट्रीय साक्षरता मिशन जो है ये शुरू हुआ था 1988 में, इसका सही आंसर हो जाएगा nineteen ninety, nineteen eighty eight, sorry nineteen eighty eight, उन्नीस सौ अट्ठासी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, एन आई ओ एस की स्थापना कब हुई? तो जो एन आई ओ एस है इसकी स्थापना हुई थी 1989 में। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन, यशपाल समिति रिपोर्ट 1992-93 का टाइटल क्या था? तो ये भी पूछा जाता है, ये कब यशपाल समिति रिपोर्ट कब प्रस्तुत करी गई? तो 1992 और 93 के अराउंड, और इसका जो टाइटल था वो था शिक्षा बिना बोझ के। काफ़ी बार ये प्रश्न पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किसकी अध्यक्षता में विद्वानों ने राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 एनएसएफ 2005 तैयार की? तो दोस्तों ये करी थी प्रोफेसर यशपाल, तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्रोफेसर यशपाल। अगला प्रश्न है, आरटीई एक्ट 2009 के तहत प्राथमिक कक्षाओं में छात्र शिक्षक अनुपात होगा। तो दोस्तों राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009 के तहत जो हो तीस छात्र हैं उन पर एक शिक्षक होगा, तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा वन रेशो थर्टी। नेक्स्ट है, विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो 1948 में जो विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग आया था इसके अध्यक्ष थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। नेक्स्ट है, स्वतंत्रता के बाद उन्नीस सौ सैंतालीस गठित पहला शिक्षा सुधार आयोग कौन सा था? ये था दोस्तों राधाकृष्णन आयोग, पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट है, शिक्षा को समवर्ती सूची का विषय कब बनाया गया? तो शिक्षा को समवर्ती सूची का विषय बनाया गया 1978 में, आपने याद रखना है।
नेक्स्ट है, भारत में आधुनिक शिक्षा का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो भारत में जो आधुनिक शिक्षा है इसका जन्मदाता दोस्तों माना जाता है चार्ल्स ग्रांट को। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, चार्ल्स ग्रांट। नेक्स्ट है, भारत में आधुनिक शिक्षा का अग्रदूत किसे माना जाता है? यहाँ पर जन्मदाता पूछा और यहाँ पर अग्रदूत हो जाएगा दोस्तों Raja Rammohan Roy. Option D correct हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत में सरकारी कार्यों में फारसी के स्थान पर अंग्रेजी भाषा का प्रयोग कब से शुरू हुआ? तो ये शुरू हुआ अठारह सौ सैंतीस में। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, अठारह सौ सैंतीस। नेक्स्ट है, साइमन Commission ने शिक्षा के क्षेत्र में हुए विकास की समीक्षा के लिए किस समिति की स्थापना की थी? तो दोस्तों साइमन Commission ने शिक्षा के क्षेत्र में हुए विकास की समीक्षा के लिए हर्टोग समिति की स्थापना करी थी। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, हर्टोग समिति 1929 के अराउंड। नेक्स्ट है, भारत में पहली पुस्तक कब छापी गई? तो दोस्तों भारत में जो पहली पुस्तक जो छापी गई थी वो छापी गई थी 1557 में। ऑप्शन जो इसका बी है वो करेक्ट हो जाएगा, पंद्रह सौ सत्तावन ईस्वी में। नेक्स्ट है, भारत में राष्ट्रीय प्रेस का संस्थापक किसे माना जाता है? तो दोस्तों भारत में राष्ट्रीय प्रेस का जो संस्थापक है वो माना जाता है, किसको माना जाता है? राजा राममोहन रॉय को। तो इसका ऑप्शन जो इसका सी है वो सही हो जाएगा, राजा राममोहन रॉय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय पत्रकारिता का राजकुमार किसे कहा जाता है? तो भारतीय पत्रकारिता का जो राजकुमार कहा जाता है वो कहा जाता है कृष्णदास पाल को। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, कृष्णदास पाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय समाचार पत्रों का मुक्तिदाता किसे कहा जाता है? दोस्तों जो भारतीय समाचार पत्रों का मुक्तिदाता कहा जाता है लॉर्ड मेटकॉफ को कहा जाता है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों ये है गवर्नर जनरल थे और इन्होंने अपने एक वर्ष के कार्यकाल के दौरान जो समाचार पत्र वगैरह थे इनसे जो, इनको मुक्ति प्रदान कर दी थी। नेक्स्ट है, भारत में नागरिक सेवा का जन्मदाता किसे माना जाता है? नागरिक सेवा का जो जन्मदाता माना जाता है वो लॉर्ड कॉर्नवालिस को। तो ऑप्शन इसका बी करेक्ट हो जाएगा, लॉर्ड कॉर्नवालिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सरकारी सेवाओं में नियुक्ति हेतु किस वर्ष अंग्रेजी को अनिवार्य विषय बना दिया गया था? तो अंग्रेजी को जो अनिवार्य विषय बना दिया गया वो बनाया गया अठारह सौ चौवालीस में। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, अठारह सौ चौवालीस। नेक्स्ट है, ताराचंद समिति का गठन कब किया गया? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, 1940 में किया गया ताराचंद समिति का गठन। नेक्स्ट है, माध्यमिक शिक्षा आयोग का गठन कब किया गया? तो जो माध्यमिक शिक्षा आयोग बना था जिसे मुदलियर आयोग भी कहा जाता है वो बना था 23 सितंबर 1952 को। नेक्स्ट है, माध्यमिक शिक्षा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो जो माध्यमिक सॉरी माध्यमिक शिक्षा आयोग था, इसके जो अध्यक्ष थे वो थे डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदलियर, जो मद्रास विश्वविद्यालय के कुलपति थे। तो आपने याद रखना है डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदलियर जो हो कौन से विश्वविद्यालय के कुलपति थे, वो थे मद्रास के। नेक्स्ट है माध्यमिक शिक्षा आयोग के अन्य सदस्य के नाम बताइए। तो इसमें जो अन्य सदस्य थे वो थे उनमें doctor Shrimali, Shrimati Hansa Mehta, doctor Kenneth Rust William, John Christie, doctor K Shri Syedan और श्री एम टी व्यास और डॉक्टर ए एम। तो आपने इनके नाम याद रखने हैं। नेक्स्ट है आयोग की नियुक्ति का उद्देश्य एवं कार्य क्षेत्र क्या था। तो ये माध्यमिक शिक्षा आयोग था दोस्तों, इसकी नियुक्ति का उद्देश्य एवं कार्य क्षेत्र था भारत की तत्कालीन माध्यमिक शिक्षा के सभी पक्षों की जांच करना एवं उनके विषय में रिपोर्ट देना तथा उसके पुनर्गठन एवं सुधार के संबंध में सुझाव देना। नेक्स्ट है माध्यमिक शिक्षा आयोग ने अपनी रिपोर्ट सरकार को कब प्रेषित करी। तो जो माध्यमिक शिक्षा आयोग था इसने अपनी रिपोर्ट सरकार को प्रेषित करी उनतीस अगस्त 1953 को। नेक्स्ट है माध्यमिक शिक्षा आयोग ने माध्यमिक शिक्षा को कितने भागों में विभाजित किया। तो ये करा था इन्होंने दो भागों में, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दो भागों में। नेक्स्ट है माध्यमिक शिक्षा के उद्देश्य निर्धारण हेतु क्या सुझाव थे। तो दोस्तों माध्यमिक शिक्षा के उद्देश्य निर्धारण हेतु जो सुझाव थे, व्यक्तित्व का विकास, लोकतांत्रिकता का ना, लोकतांत्रिक नागरिकता का विकास, नेतृत्व शक्ति का विकास, व्यावसायिक कुशलता का विकास। तो आपने याद रखना है ये जो सुझाव थे। मैंने आपको बताया, अगर आप इसकी पीडीएफ चाहते हैं तो पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी हमारे Telegram Channel पर, जिसका जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप टेलीग्राम में जाके at the rate Jani talk search कर सकते हैं, वहां पर आपको हमारा चैनल जो है वो मिल जाएगा। नेक्स्ट है माध्यमिक शिक्षा आयोग ने माध्यमिक शिक्षा के पाठ्यक्रम संबंधी क्या सुझाव दिए। तो ये दिए मातृभाषा, राष्ट्रभाषा हिंदी, अंग्रेजी, सामान्य विज्ञान, गणित, सामाजिक विषय, कला एवं संस्कृति, हस्तशिल्प, शारीरिक शिक्षा एवं त्रिभाषा सूत्र। नेक्स्ट है माध्यमिक शिक्षा आयोग ने कितने कार्य दिवस निर्धारित किए। तो ये करे इन्होंने 200 कार्य वर्ष निर्धारित करे, दो माह का ग्रीष्मावकाश और शीतकालीन अवकाश। नेक्स्ट है केंद्र में अखिल भारतीय माध्यमिक शिक्षा सलाहकार बोर्ड स्थापित करने का उद्देश्य क्या था। तो ये उद्देश्य था संपूर्ण भारत में माध्यमिक शिक्षा के संबंध में समान नीति एवं समान योजना बनाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है मुदलियर आयोग ने माध्यमिक शिक्षा के पाठ्यक्रम को कितने भागों में विभाजित किया। तो ये करा दोस्तों इन्होंने सात वर्गों में। नेक्स्ट है प्रांतों में तकनीकी शिक्षा बोर्ड स्थापित करने का सुझाव किसने दिया था? तो प्रांतों में तकनीकी शिक्षा बोर्ड स्थापित करने का सुझाव जो दिया था वो माध्यमिक शिक्षा आयोग के द्वारा दिया गया था। नेक्स्ट है, माध्यमिक स्तर की पाठ्यचर्या में कितने विषय रखे गए? तो आठ विषय रखे गए थे माध्यमिक स्तर की पाठ्यचर्या में इनके सुझाव पर। नेक्स्ट है, उच्चतर माध्यमिक स्तर पर बहुउद्देशीय स्कूल खोलने का सुझाव किस आयोग के द्वारा दिया गया? तो ये भी सुझाव जो दिया गया माध्यमिक शिक्षा आयोग के द्वारा ही दिया गया था। नेक्स्ट है, माध्यमिक शिक्षा आयोग ने अनुशासन संबंधी क्या सुझाव दिए थे? तो इन्होंने अनुशासन संबंधी जो सुझाव दिए थे उनमें सत्रह वर्ष से कम आयु के बच्चों के राजनीतिक आंदोलन में भाग लेना, बाद चुनाव प्रचार कराना गैर कानूनी घोषित किया जाए। तो ये है माध्यमिक शिक्षा आयोग ने अनुशासन संबंधी सुझाव दिया था। नेक्स्ट है, माध्यमिक शिक्षा आयोग ने शिक्षकों की नियुक्ति एवं सेवा शर्तों के संबंध में क्या सुझाव दिए? तो इन्होंने सुझाव दिया दोस्तों, परीक्षण काल साधारणतया वन वर्ष 58 वर्ष के स्थान पर 60 वर्ष पर सेवानिवृत्ति और शिक्षकों को प्राइवेट ट्यूशन करने की स्वीकृति न दी जाए। अगला है, स्कूल स्वास्थ्य सेवा योजना शुरू करने का सुझाव किस आयोग के द्वारा दिया गया? तो दोस्तों आप देख रहे हैं माध्यमिक शिक्षा आयोग जो है इससे कितने सारे प्रश्न बन रहे हैं। नेक्स्ट है, योग्य अध्यापकों के लिए प्रशिक्षण के इस कोर्स को जोड़ने का सुझाव मुदलियार Commission ने दिया। तो जो एमएड कोर्स है इसका जो सुझाव था दोस्तों ये भी मुदलियार Commission ने ही दिया। नेक्स्ट है, शैक्षिक एवं व्यावसायिक निर्देशन ब्यूरो स्थापित है, ये है माध्यमिक शिक्षा आयोग। नेक्स्ट है, माध्यमिक शिक्षा आयोग शिक्षकों की शिकायतों पर विचार करने हेतु किस बोर्ड की नियुक्ति का सुझाव दिया? तो ये दिया था दोस्तों आर्बिट्रेशन बोर्ड का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आर्बिट्रेशन बोर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यशपाल समिति को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है राष्ट्रीय सलाहकार समिति। नेक्स्ट है, कौन सी समिति ज्ञान विस्फोट की धारणा से जुड़ी है? तो ज्ञान विस्फोट की जो धारणा से जुड़ी हुई है वो है यशपाल समिति। आपने याद रखना है, मैंने बताया 1992 और 93 के अराउंड यह आई थी। और दोस्तों इन सब में से महत्वपूर्ण एक Commission है उन्नीस सौ चौंसठ और छियासठ के अराउंड में आया था जो कोठारी Commission था। नेक्स्ट है, अब दोस्तों Teaching aptitude के प्रश्न यहाँ से शुरू हुए हैं। पहला प्रश्न है, सामाजिक आर्थिक सोशली इकोनॉमिकली रूप से वंचित पृष्ठभूमि से आने वाले बच्चों के को क्लास के माहौल की आवश्यकता होती है, जो आपको बताना है इसका सही आंसर क्या होगा।
इसका जो सही आंसर है वो है उनके सांस्कृतिक, कल्चरल और भाषाई ज्ञान को महत्व देता है तथा उनका उपयोग करता है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, कक्षा में सृजनात्मक, क्रिएटिव और प्रतिभाशाली ब्रिलियंट ब्रिलियंट बच्चों के लिए आवश्यक हस्तक्षेप निर्भर करता है। तो जल्दी से बताइए इसका क्या सही आंसर होगा। तो इसका सही आंसर होगा टीचर द्वारा अनुकूलित और प्रेरक निर्देशन तरीकों के उपयोग पर। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, शिक्षण अभियोग्यता का अर्थ है। तो आपको बताना है शिक्षण अभियोग्यता का क्या अर्थ है। तो इसका सही आंसर है शिक्षक का कार्य करने हेतु अपेक्षित सभी योग्यताएं। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक शिक्षक को ज्ञान के अलावा अपने विद्यार्थियों को और क्या सिखाना चाहिए। तो दोस्तों एक शिक्षक को ज्ञान के अलावा अपने विद्यार्थियों को लक्ष्य प्राप्ति के लिए अथक प्रयास, विपरीत स्थितियों में भी संयम, मॉडरेशन एवं संतुलन न खोना और समय का सदुपयोग। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ये सभी। नेक्स्ट है, शिक्षक सभी सार्थक होगी, शिक्षा सभी सार्थक होगी जब, तो आपको बताना है शिक्षा कब सार्थक होगी, जब पाठ्यक्रम केंद्रित हो या फिर छात्र केंद्रित हो। ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा, जब छात्र केंद्रित हो। नेक्स्ट है, आपके विचार में शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए, एम ऑफ एजुकेशन क्या होना चाहिए। तो दोस्तों एम ऑफ एजुकेशन होना चाहिए बालकों का सर्वांगीण विकास। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, बालकों का सर्वांगीण विकास। नेक्स्ट है, पाठ्यक्रम निर्माण यानी कि करिकुलम कंस्ट्रक्शन में किस बात को मुख्य रूप से ध्यान में रखना चाहिए। तो दोस्तों इसमें रखना चाहिए शिक्षा के उद्देश्यों को, छात्रों की आवश्यकताओं, रुचियों एवं योग्यताओं दोनों को। तो ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा, both A and B. Next question है, भाषा सीखने सिखाने में आप किसे सबसे अधिक महत्वपूर्ण मानते हैं। तो दोस्तों भाषा सीखने सिखाने में सबसे अधिक जो महत्वपूर्ण है वो क्या है, तो आपको बताना है। तो इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण है वो है सामाजिक अंतःक्रिया। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, सामाजिक अंतःक्रिया। नेक्स्ट है, डैश डैश भाषा का अति महत्वपूर्ण कार्य है। दोस्तों संप्रेषण जो है वो भाषा का अति महत्वपूर्ण कार्य है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, छात्र जो लिखित कार्य करते हैं उसे शिक्षक को कब जांचना चाहिए। तो दोस्तों उसे जांचना चाहिए लिखित कार्य पूरा होने के तुरंत बाद। तो ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा, लिखित कार्य पूरा होने से तुरंत बाद। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन छात्रों में लोकतांत्रिक मूल्यों की स्थापना करता है? पुस्तकें, प्रार्थना सभा, वार्षिकोत्सव या फिर खेल का मैदान। तो दोस्तों खेल का मैदान जो है वो छात्रों में लोकतांत्रिक मूल्यों की स्थापना करता है। नेक्स्ट है, एक प्रधानाचार्य को होना चाहिए। तो दोस्तों एक जो प्रधानाचार्य है उसको होना चाहिए छात्रों के लिए प्रेरणादायक, अध्यापकों के लिए समानता का भाव रखने वाला कुशल प्रबंधक। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ये सभी। नेक्स्ट है, कोई शिक्षिका अपने विद्यार्थियों को अध्ययन करने हेतु आंतरिक रूप से उत्प्रेरित करने के लिए कैसे प्रोत्साहित करेगी? तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, व्यक्तिगत लक्ष्य निर्धारण करने और उनमें निपुणता पाने में उन्हें मदद देकर। ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, आपके अनुसार शिक्षण की योजना पद्धति कैसी होनी चाहिए? तो दोस्तों जो शिक्षण की योजना पद्धति है वो होनी चाहिए बालक केंद्रित। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, बालक केंद्रित। नेक्स्ट है, शिक्षा शक्ति एवं सत्ता का स्रोत है। तो दोस्तों शिक्षा शक्ति एवं सत्ता का स्रोत है महिलाओं के लिए और पिछड़ों के लिए। तो ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा, बोथ ए एंड बी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है, शिक्षा का मूल कार्य है। दोस्तों शिक्षा का जो मूल कार्य है अध्ययन के लिए अनुकूल वातावरण तैयार करना। तो जो अध्यापक है उसका मूल कार्य है अध्ययन के लिए अनुकूल वातावरण तैयार करना। नेक्स्ट है, भारत में शिक्षित बेरोजगारी का प्रमुख कारण है। तो दोस्तों भारत में शिक्षित बेरोजगारी का जो प्रमुख कारण है वो है उद्देश्यहीन शिक्षा। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस प्रकार का कक्षा नेतृत्व सबसे उत्तम माना गया है? तो दोस्तों जो लोकतांत्रिक लोकतांत्रिक कक्षा का नेतृत्व है वो सबसे उत्तम माना गया है। तो ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा, लोकतांत्रिक। नेक्स्ट है, निम्नलिखित शिक्षण विधियों में कौन सी विधि वास्तविक अनुभवों को प्रदान करने के दृष्टिकोण से उत्तम है? तो ये है भ्रमण विधि। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, भ्रमण विधि। अगला प्रश्न है, किसी प्रारंभिक कक्षा में प्रभावशाली शिक्षक का उद्देश्य विद्यार्थियों को उत्प्रेरित करना होगा। तो ये सीखने के लिए जिससे वे जिज्ञासु बने और सीखने के लिए ही सिखाना पसंद करें। तो ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा। ये जो Teaching aptitude होता है दोस्तों ये आपकी समझ पर निर्भर करता है। काफ़ी आसान प्रश्न है, कुछ एक स्टूडेंट तो बिना पढ़े ही इसमें काफ़ी अच्छा स्कोर कर देते हैं। नेक्स्ट है, यदि आप एक शिक्षक हैं तो आप अपने विद्यार्थियों से किस प्रकार व्यवहार करेंगे? तो दोस्तों जो विद्यार्थियों से व्यवहार होगा वो होगा लोकतांत्रिक, ऑप्शन बी सही हो जाएगा, लोकतांत्रिक। नेक्स्ट है, शिक्षकों के लिए शैक्षिक दर्शन शास्त्र का अध्ययन अनिवार्य है क्योंकि दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो है शिक्षक स्वयं का दर्शन विकसित करने में असफल रहते हैं। तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आपके विचार में शिक्षण व्यवसाय क्या है? तो दोस्तों जो शिक्षण व्यवसाय है ये काफ़ी सम्मानजनक व्यवसाय है। तो आपने देखा होगा जो टीचर या फिर टीचिंग की जॉब है ये काफ़ी रिस्पेक्टेड जॉब मानी जाती है।
अगला है, पाठ्यक्रम में पाठ्य सहगामी क्रियाओं को क्यों शामिल किया जाता है? तो दोस्तों, पाठ्यक्रम में पाठ्य सहगामी क्रियाओं को क्यों शामिल किया जाता है आपको बताना है। ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से बताइए। ये इसलिए शामिल किया जाता है क्योंकि अधिगमकर्ता को किसी विषय को अच्छी तरह से समझने में सक्षम बनाने के लिए, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, विद्यार्थी अध्यापन में किस गुण को सबसे अधिक पसंद करते हैं? तो दोस्तों, विद्यार्थी जो हैं वो अध्यापक में पसंद करते हैं सबसे अधिक गुण दर्शवादी दर्शन, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, विद्यार्थियों की प्रगति जांचने का सबसे अच्छा तरीका कौन सा है? तो सबसे बेस्ट तरीका है वो है उनका परीक्षण करना, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, उनका परीक्षण करना। अगला है, विद्यार्थियों के व्यक्तित्व पर सबसे अधिक प्रभाव किसका पड़ता है? तो जो विद्यार्थी होता है उसके व्यक्तित्व पर सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ता है उसके माता-पिता का, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, माता-पिता का। नेक्स्ट है, अधिगम का सर्वोच्च स्तर है। तो दोस्तों, अधिगम का जो सर्वोच्च स्तर है वो है अवधारणात्मक अधिगम, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, अवधारणात्मक अधिगम। नेक्स्ट है, अधिगम प्रक्रिया के सुचारू रूप से संपन्न होने के लिए आवश्यक है कि क्या आवश्यक है? विद्यार्थियों का सहयोग प्राप्त हो, विद्यार्थी में सीखने की भावना हो, या फिर शिक्षण शिक्षक कार्य में निपुण हो। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ये सभी। नेक्स्ट है, मानव द्वारा किया जाने वाला संप्रेषण किसके माध्यम से संपन्न होता है? तो संप्रेषण क्या होता है दोस्तों? कम्युनिकेशन या फिर संवाद करना। तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, इंद्रियों के माध्यम से। नेक्स्ट है, यदि एक विद्यार्थी आपका सम्मान नहीं करता तो आप क्या करेंगे? तो दोस्तों, उसकी उपेक्षा कर देंगे, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, उसकी उपेक्षा कर देंगे। नेक्स्ट है, एकीकृत शिक्षा की सफलता किस पर निर्भर करती है? दोस्तों, ये जो एकीकृत शिक्षा की सफलता है ये निर्भर करती है पाठ्य पुस्तकों की उत्कृष्टता, तो ऑप्शन इसका जो डी है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक शिक्षक का सबसे महत्वपूर्ण कार्य है। तो दोस्तों, एक शिक्षक जो होता है उसका जो सबसे महत्वपूर्ण कार्य है वो है विद्यार्थियों का मूल्यांकन करना, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, विद्यार्थियों का मूल्यांकन करना। नेक्स्ट है, एक आदर्श शिक्षक वे होता है जो क्या करता है दोस्तों? तो वह है एक मित्र दर्शन शास्त्री व निर्देशन की तरह कार्य करता है, तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एक शिक्षक द्वारा कक्ष में प्रश्न पूछने से क्या होता है? विद्यार्थी व्यस्त रहते हैं, अनुशासन बना रहता है, विद्यार्थियों का मनोरंजन होता है या फिर विद्यार्थियों का ध्यान आकृष्ट होता है। तो एक शिक्षक द्वारा कक्ष में प्रश्न पूछने से दोस्तों जो विद्यार्थी हैं उनका अनुशासन बना रहता है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी विधि प्रक्षेपण विधि के अंतर्गत आती है? तो दोस्तों इसमें जो कथा बोध विधि है वो प्रशिक्षण प्रक्षेपण विधि के अंतर्गत आती है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, कथा बोध विधि। नेक्स्ट है, विद्यार्थियों में नैतिक मूल्यों का विकास अत्यंत आवश्यक है। आप एक शिक्षक के रूप में इन मूल्यों के विकास के लिए क्या करेंगे? तो दोस्तों विद्यार्थियों में जो नैतिक मूल्यों का विकास है अत्यंत आवश्यक है। नैतिक मूल्यों से संबंधित कार्य को प्रोत्साहित करेंगे, तो ऑप्शन इसका ए जो है यानी कि वन जो है ऑप्शन वन वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, शिक्षक का कक्षा का व्यवहार अच्छा होना चाहिए क्योंकि दोस्तों अधिगम के लिए उचित माहौल निर्मित होता है, तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा यानी कि थर्ड। नेक्स्ट है, विद्यार्थियों के साथ एक शिक्षक को अच्छा व्यवहार स्थापित करने के लिए चाहिए कि वह क्या करें दोस्तों? तो वह प्रत्येक उनके साथ उनका जो व्यवहार होना चाहिए वह मित्रवत व्यवहार होना चाहिए, ऑप्शन इसका सेकंड सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कोई विद्यार्थी आप पर यह आरोप लगाता है कि आपने उसे परीक्षा में कम अंक दिए हैं तो आप क्या करेंगे? तो दोस्तों उसी की उत्तर पुस्तिका दिखाकर कम अंक आने का कारण बताएंगे, तो ऑप्शन इसका थर्ड जो है वो सही हो जाएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने हंड्रेड प्लस क्वेश्चन जो हैं वो डिस्कस कर लिए हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, God bless you all.